अगर आप अपना ड्राइविंग लाइसेंस पर्मनेंट पनमाने जा रहे हैं तो पहले परिवहन विभाग की तरफ से जारी किये गए नियमों को जरूर पढ़ने परिवहन विभाग ने लाइसेंस बनाने वाले नियमों में बदलाब कर दिया हैं अब आपने जिस जगल से जिस जिले से लर्निंग लाइसेंस बनवाया है उसी जिले से स्थाई लाइसेंस भी बनाना होगा बढ़ती हुई सड़क दुर घटनाओं के बीच परिवहन विभाग ने लाइसेंस बनाने के नियमों में ये बदलाब किये हैं अब जिस जिले में ल परिवहन अधिकारी को पत्र लिख कर सौफ फ्वेर में आवश्यक विवस्था करने के आदेश दिये हैं परिवहन विभाग की वेबसाइट पर अब तक आविदत लर्निंग लाइसेंस के बाद कहीं से भी स्थाई लाइसेंस पनाने का ऑप्शन था इसके कारण जिन जिलू म देटी ओ और MVI को लिखे पत्र में विभाग में कहा है कि वहां दुर्गटनाओं में कमी लाने के उद्देश से सड़क सुरक्षा की संबंद में नई पहल चारी की जा रही है सड़क दुर्गटनाओं की समीक्षा किया जाने पर अन्य पहलूं के अतिरक्त ये तच्छी प साथ संस्थान को मानक रूप से प्रारंब किया जाएगा स्कूल और संस्थान खोलने का काम उच्छ प्रत्मिक्ता के साथ करने के निर्देश पर दिये गए हैं साथ में बिना निबंधन के ड्राइविंग स्कूल पर शकंजा कसने की बात भी की गई है क्यूंकि राज्था इसके कारण हजारों आवीदक जिनका लर्निंग लाइसंस फेल हो रहा था उन्होंने दूसरे जिलों में जाकर इस थाई लाइसंस के लिए आवीदन कर दिया है थाई लाइसंस के लिए 300 रुपए का चालान कटाना पड़ता है लोट बुक करने के लिए अलग से 50 रुपए भी देने होते हैं इससे हजारों आवेदकों का लाइसंस पस सकता है इसी लिए परिवहन विभाग के द्वारा इस जरूरी नियम में बदलाव किया गया है और यह साफ रूप से कह दिया गया है कि लोग अब जिस जिले से लिर्निंग लाइसंस बनवाते हैं वो सिर्फ और जा रही है कि नियम में इस बदलाव से सड़क दुरगट नाओं में कमी भी दर्ज की जाएगी आप तमाम वीडियो के लिए लाइफ सिटीज के साथ बने रहें अगर इस वीडियो को फीजबुक पर देख रहे हैं तो पीच को लाइक करें यूट्यूब पर देख रहे हैं त जानिवार